दोस्तों समय समय पर जिस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन को रिस्टोर करते रहते हैं या फिर अपने मोबाइल फ़ोन को क्लीन करते रहते हैं, उसी तरीके से अगर आप अपने पीसी को या फिर अपने लैपटॉप को क्लीन करते रहेंगे तो आपका लैपटॉप या फिर आपका पीसी कभी भी स्लो नहीं होगा। यानी आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से अपने लैपटॉप को या फिर अपने पीसी को रिस्टोर कर सकते हैं। दोस्तों रिस्टोर दो तरह से किया जाता है। पहला जो रिस्टोर होता है उसकी मदद से आपके पीसी में जो भी सेटिंग्स होती है वो रिस्टोर हो जाती हैं, यानी वो बाय डिफ़ॉल्ट हो जाती हैं। और दूसरा जो रिस्टोर होता है जिसकी मदद से आपके सिस्टम में जो भी ड्राइवर्स इंस्टॉल्ड है, जो भी एप्लीकेशन आपने उसमें इंस्टॉल कर रखा है या फिर जितनी भी सेटिंग्स आपने उसमें कर रखी हैं वो सभी रिस्टोर हो जाती है, यानी वो सारी की सारी क्लीन हो जाती है। उसको आपको वापस से कॉन्फ़िगर करना पड़ता है। तो दोनों ही सेटिंग्स आज मैं आपको बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप अपने पीसी को वापस से बूस्ट कर पाएंगे। तो चलिए मैं ले चलता हूँ आपको अपनी पीसी स्क्रीन पर, जिसमें मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरीके से दोनों ही रिस्टोर सिस्टम का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों सिस्टम रिस्टोर करने के लिए सबसे पहले आपको आना है स्टार्ट बटन पर और यहाँ पर आपको टाइप करना है रीसेट दिस पीसी और इसके बाद यहाँ पर इस वाले आइकन पर आप क्लिक करेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे। सबसे पहला ऑप्शन आपका रीसेट दिस पीसी का है। इसकी मदद से आप अपने सिस्टम को फुल्ली रिस्टोर कर सकते हैं, जिसमें आपको विंडोज़ को छोड़ करके बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर हट जाएंगी, यानी सभी आपके पर्सनल डॉक्यूमेंट्स, सॉफ्टवेयर्स सभी रिमूव हो जाएंगे, केवल आपकी विंडोज़ वापस से रिस्टोर हो जाएगी। और दूसरे ऑप्शन का अगर आप यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपकी केवल विंडोज़ की सेटिंग्स रिस्टोर होंगी और बाकी कोई भी आपकी फाइल या कोई भी डॉक्यूमेंट आपका यहाँ पर डिलीट नहीं होगा। तो दोस्तों जैसे हम यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा कीप माई फाइल्स का और दूसरा आपको दिखाई देगा रिमूव एवरीथिंग का। तो यहाँ पर दो ऑप्शन आपको चूज करने के लिए बोल रहा है। अगर आप पहले वाले ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले वाले ऑप्शन में यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ आपको दिखाई दे जाएगा remove apps and settings but keeps your personal file, यानी कि ये आपके सभी ऐप्स को या आपकी सभी सेटिंग्स को रिमूव कर देगा, लेकिन आपकी जो पर्सनल फाइल्स होगी उन्हें छोड़ देगा। उसके बाद अगर आप यहाँ पर दूसरे वाले ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है remove all your personal files, apps and settings, यानी कि आपके सभी पर्सनल फाइल्स, ऐप्स और सेटिंग्स ये सभी को रिमूव कर देगा, यानी आपके सिस्टम में विंडोज़ के अलावा यहाँ पर कुछ भी नहीं रहेगा। तो हम यहाँ पर दूसरे ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। सेकंड ऑप्शन पर जैसे आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एडिशनल सेटिंग करके आपके सामने एक ऑप्शन आएगा, यहाँ से आपको इसे नेक्स्ट करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर फिर से बताया जा रहा है कि आपकी सभी फाइल, सभी ऐप्स को यहाँ पर रिमूव किया जाएगा, क्या आप इसे एग्री हैं? और अगर आप यहाँ पर रिसेट पर क्लिक करेंगे तो आपका पूरा का पूरा डेटा यहाँ से रिसेट हो जाएगा। तो दोस्तों इस पर क्लिक करते ही हमारा सिस्टम प्रिपेयर हो चुका है रिसेट करने के लिए। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी ये परसेंटेज भी यहाँ पर कंप्लीट होने वाली है। इस 100% को कंप्लीट होने के बाद हमारा पीसी फिर से एक बार रिस्टार्ट होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं 100% हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हमारा पीसी यहाँ पर प्रिपेयर हो रहा है और प्रिपेयर होने के बाद ये कुछ समय लेगा और उसके बाद हमारा पीसी यहाँ पर नॉर्मल स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने पीसी को रिस्टोर कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।